बाबु नैडू जी, आर्सी खुंटिया जी, उत्तम रेड़ी जी, बाटी जी, एल रमन्ना जी, हनुमांत रायु जी, मारी शाषिदर रेड़ी जी, अंजन कुमार यादव जी, बोथ राजू जी, कोडन राम जी, हमारे कैंडिडेट्स, गटबंधन के कैंडिडेट्स, वेंकटेश गाउट जी, गनेश्वर मुदी राज जी, दिलीप कुमार जी, अनिल यादव जी, सब पार्टियों के हमारे कारे करता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहाँ दिल से बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. सबसे पहले, मैं चंद्रबाबु नाइडू जी का, यहाँ धन्यवाद करना चाहता हूँ, उनका स्वागत करना चाहता हूँ. और जैसे उन्होंने कहा, हाइडरबाद का नाम जो बना है, पूरी दुनिया में आपका शेहर जाना जाता है. वो काम, चंद्रबाबु नाइडू जी ने और कॉंग्रेस पार्टी ने मिलके किया है। जरूर पिछले सालों में हम एक दूसरे का विपक्ष करते थे। मगर चाहे कॉंग्रेस पार्टी की सारकार रही, चाहे तेलगु देशम की सरकार, दोनों ने हाइडरबाद को दुनिया में मशूर करने का काम किया। यह जो आपका शहर है, यह मामूली शहर नहीं है। अमरीका के राश्ट्रपती, अमरीका के राश्ट्रपती ने कहा, कि अमरीका का 21 सदी में सिरफ चाइना और हिंदुस्तान मुकाबला कर सकता है। अब देखिए, सुपर पावर के राश्ट्रपती ने कहा, कि सिर्फ दो देश अमरीका का मुकाबला कर सकते हैं। और अगर उन दो देशों में हिंदुस्तान का नाम है, तो नाम है खैदरबाद के कारण, बैंगलोर के कारण, नाम बना है। और ये जो आपका शहर है, ये किसी एक व्यक्ति का नहीं है, ये किसी एक जात का नहीं है, ये किसी एक धर्म का नहीं है। ये सब का शहर है, इसके दर्वाजे सब के लिए खुले रहते हैं, इस शहर में लोग प्यार से रहते हैं, भाईचारे से रहते हैं, एक साथ मिलकर इस शहर को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। इसकी अगर सक्सेस हुई है, अगर ये पूरी दुनिया में मशूर हुआ है, तो इसका कारण ये भाईचारा है, एकता है। अब देश में इस एकता को नरेंद्र मोदी जी तोड़ने में लगे हुए हैं। जहां भी वो जाते हैं, किसी ना किसी की बुराई करते हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं, एक जात को दूसरी जात से लड़ाते हैं, एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाते हैं, नफरत फैलाने का काम करते हैं। आप याद रखिये और यहाँ जो तेलगू देसम के कार्य करता है आप एक बात याद रखिये जब नाइडू जी जब नाइडू जी 2004 में चुनाव हा रहे थे तो मैंने उनके बारे में बोला था कि चुनाव ज़रूर हा रहे हैं मगर इन्होंने हाइडरबाद के लिए और अपने प्रदेश के लिए जबरदस्त काम किया है और इनकी बुराई नहीं करी जानी चाहिए तो उस समय 2004 में हम विपक्ष में थे मगर जो इन्होंने किया था जो सचाई थी उस सचाई को हमने भी माना था तो जरूर विपक्ष का रिष्टा था मगर इज़त का भी रिष्टा था अब आप देखिए जिस तेजी से हैदरबाद आगे बढ़ना था जो आपका नाम मशूर हुआ उसमें रुकावट आ गई के सी आप जी ने जिस प्रकार से हैदरबाद को आगे बढ़ाना था जिस प्रकार से उन्होंने हैदरबाद के लिए काम करना चाहिए था चाहे एरपोर्ट की बात हो सडकों की बात हो पानी की बात हो जिस प्रकार से उन्होंने काम करना चाहिए वो उन्होंने काम नहीं किया यह पुरा हैदरबाद मानता है पुरा तलेंगाना मानता है एक परिवार के लिए पूरे के पूरे प्रदेश पूरा पूरा धन एक परिवार के हाथ में जा रहा है और ये जो गटबंदन बना है जो स्टेज पे हमारे सीनियर नेता बैटे हैं चाहे वो नाइडू जीर हो चाहे वो कोडम राम जी हो चाहे वो CPI के लोग हो और सब के यहां जंडे हैं यह सब तेलेंगाना की अवाज है यह जरूर अलग-अलग संगटन है मगर यह मिलकर तेलेंगाना में सरकार बनाने जा रहे हैं तेलेंगाना की अवाज की सरकार बनने जा रहे हैं किसी एक परिवार की अवाज ने अब देखिए दिली में दिली में नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के सब इंस्किट्यूशन पर आक्रमन कर रहे हैं तेलंगुद एसम ने और कॉंग्रेस पार्टी ने हर वक्त हिंदुस्तान के और इस प्रदेश के इंस्टिटूशन को बचा कर काम किया है चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वो आर बी आई हो चाहे वो सी बी आई हो चाहे वो इलेक्शन कमिशन हो हमारी पार्टियों ने इन इंस्टिटूशन की रक्षा करके काम किया है पहली बार हिंदुस्तान में चार सुप्रीम कॉर्ट के जज प्रेस के पास जाते हैं कहते हैं कि हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है बीजेपी के प्रेसिडंट का नाम जज लोया की हत्या में आया और उन चार सुप्रीम कॉर्ट जजज ने जज लोया का नाम लिया डाइरेक्ट हिंट दिया कि हमें काम नहीं करने दिया जा रहा है तो एक के बाद एक जो इस देश को इंस्टिचूशन्स रक्षा करते हैं उनको नरेंद्र मोधी एक एक करके तोड़ रहे हैं CPI को डेरेक्टर को हटाये जाता है दो बज़े रात हटाये जाता है क्यूंकि वो राफाइल मामले पर इनक्वाइरी करना चाहता है नरेंद्र मोदी जी ब्रश्टचार की बात करते थे आपको याद होगा मगर मैं हाइद्रबाद के युवाओं को कहना चाहता हूँ आप उनके बाशन सुनिए आज कल ना रोजगार की बात करते हैं ना किसानों की बात करते हैं ना ब्रश्टचार की सबसे बड़ा भरष्ट चार हिंदुस्तान के इतिहास में राफाइल मामले में नरेंद्र मोदी ने स्वयम किया है थोड़ा समय आपको बताना चाहता हूँ UPA की सरकार थी 126 हवाई जहाज करीदने थे Air Force के जेनरल को कहा गया UPA सरकार ने कहा जो भी हवाई जहाज आपको अच्छा लगता है उसको खरीदिए कम से कम दाम पर खरीदिए एक शर्त है हवाई जहाज हिंदुस्तान में बनेगा हवाई जहाज को हिंदुस्तान के एंजिनियर्स साइबरबाद के एंजिनियर्स बैंगलोर के इंजिनियर्स बनाएंगे हिंदुस्तान में, बैंगलोर में, हाइदरबाद में हवाईजाज बनेगा एरफोर्ट्स के लोगों ने सोधा किया फ्रांस का हवाईजाज चुना 526 करोड रुपे एक हवाईजाज के लिए HL को कॉंट्राइक दिया जाना था HL 70 साल से हवाईजाज बना रहे नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने उन्होंने पहला काम HL से कॉंट्राइक चीनने का किया हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री फ्रांस जाते है उनके साथ डेलेगेशन में अने लंबानी जाता है फ्रांस का राश्ट्रपती कहता है भाई और बेहनों फ्रांस का राश्ट्रपती कहता है कि हमें हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने साफ बता दिया था 526 करोड का हवाईजाज नहीं खरीदा जाएगा 1600 करोड रुपे हिंदुस्तान की सरकार देगी एचेल को कॉंट्राइक नहीं दिया जाएगा अनिलंबानी को कॉंट्राइक देना पड़ेगा और बैंगलोर में साइबरबाद में हवाईजाज नहीं बनेगा फ्रांस में हवाईजाज बनेगा बाई और बहनों हैदरबाद और टेलिंगाना के युवाओं आपको रोजगार नहीं दिया जाता आपसे रोजगार चीना जाता है स्वयम नरेंद्र मोदी ने आपसे रोजगार चीना अनिलंबानी को कॉंट्राइक दिया और भाई और बहनों तीस हजार करोर रुपे का फाइदा नरेंद्र मोदी ने अनिलंबानी को दिया आपका पैसा उसके जेम में तीस हजार करोर रुपे डाला है अब देखिए पहले नारा चलता था अच्छे दिन आएंगे मोदी जी कहते थे अच्छे दिन जनता कहती थी आएंगे अब नया नारा चला है देखिए चोकीदार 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 ये देखिए चार साल में अच्छे दिन आएंगे इसे चोकीदार चोर है नारा बन गया है अब चोकिदार चोर के साथ कौन खड़ा है तेलेंगाना के चीफ मिनिस्टर खड़े हुए है लोक सबा में उन्होंने आपको चोट मारी डी मॉनिटाइजेशन किया आपका नुकसान हुआ हुआ नुकसान आपके चीफ मिनिस्टर ने उनका समर्तन किया गबबर सिंग टैक से आपका नुकसान हुआ तेलेंगाना के चीफ मिनिस्टर ने उनका समर्तन किया वाइस प्रेसेडन्ट के चुनाओं में प्रेसेडन्ट के चुनाओं में आपके चीफ मिनिस्टर ने उनकी मदद की मेरा आपके चीफ मिनिस्टर सवाल है आपने नरेंद्र मोदी जी का आपने नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज क्यों नहीं किया आपने लोकसवा में राजसवा में हर बिल में नरेंद्र मोदी का समर्थन क्यों किया क्योंकि आप नरेंद्र मोदी जी की B टीम हो ये जो TRS पार्टी है इसका नाम तेलेंगाना राष्ट्रिय समिती नहीं है इसका नाम नाम सुनिये तेलेंगाना राष्ट्रिय संग परिवार है ये तेलेंगाना राष्ट्रिय समिती नहीं है ये राष्ट्रिय RSS और नरेंद्र मोदी की B team है जो नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं ये तेलेंगाना के चीफ मिनिस्टर करते हैं इसलिए ये गटबंदन बना है बरश्टाचार के खिलाफ TRS के खिलाफ हम सब खड़े हैं कॉंग्रेस पार्टी, तेलेगु देशम, कोडम राम जी, CPI मिलकर चीफ मिनिस्टर को और नरेंद्र मोदी जी को हराने जा रहे हैं, कोई शक्ती इस बात को नहीं रोक सकती है, यहां पे गटबंदन की सरकार बनने जा रही है, और आप सब लोग गटबंदन की सरकार बनाने जा रहे हो, और यहां TRS को हराने के बाद, 2019 में, 2019 में यही गटबंदन, नरेंद्र मोदी जी को और BJP को पूरे देश में हराने जा रहा है, आप देख ले ना, राजिस्तान में चुना हुआ, मध्यप्रदेश में चुना हुआ, तेलेंगाना, सब जगे, 36 गड़ में चुना हो रहा है, आप देख ले ना, यहां पे गटबंदन जीतेगा, राजिस्तान, मध्यप्रदेश, 36 गड़, मीजोराम में एक कॉंग्रेस पार्टी जीतने जा रही है, और उसके बाद, 2019 में, नरेंद्र मोदी जी को हराएंगे, अब, जैसे ना प्रेंद्र मोदी जी, और दूसरी तरफ, कॉंग्रेस पार्टी, तेलगु देशम, और देश के बाकि सब विपक्ष के पार्टी, टी आरेस के चीफ मिनिस्टर को सिर्फ यह जवाब देना है, क्या वो बीजेपी की भी टीम है, हाँ या ना, और अगर वो बीजेटी, बीजेपी की भी टीम है, नहीं है, तो फिर उन्होंने डी मोनेटाइजेशन में, गबबर सिंग टैक्स में, राष्टरपदी के एलेक् में नरेंद्र मोदी का समर्थन क्यूं किया, क्यूंकि वो चाहते हैं, क्यूंकि वो चाहते हैं, कि नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री बने रहें, दिल्ली में उनकी सरकार हो, और यहां टी आरेस की सरकार हो, दिल्ली में हम नरेंद्र मोधी जी को हरा रहे हैं हराएंगे पूरा पूरा विपक्ष एक साथ खड़ा हो गया है तेलगुदेश्वम हम CPI एक साथ कड़े होकर उनको हराने जा रहे हैं और यहां पे हमारी सरकार बनने जा रही है कोई शक्ति इसको नहीं रोग सकती में को यहां पर जो हमारे कारे करता हैं कोंग्रेस पार्टी के कारे करता मिलकर लड़ना है एक साथ कड़े होके यहां पर अलग अलग पार्टी के कड़ेट्स हैं मगर ये सब हमारे candidates हैं, Congress के कारे करता हूं, सब हमारे candidates हैं, मिलकर सब को जिताना है, एक साथ लड़ना है, और यहां पे गडबंधन की सरकार बनानी हैं, आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, तेलंगाना के युवाओं, आप से मैं कहना चाहता हूँ, तेलंगाना के किसानों से मैं कहना चाहता हूँ, जो वाइदा रोजगार का इन्होंने आप से किया था, उस वाइदे को ने हो तोड़ा, जो कर्जा माफी की बात इन्होंने तेलंगाना के किसानों से की, वो वाइद तोड़ा था कॉंग्रेस पार्टी की घडबंदन की सरकार आएगी यहां पे हम किसानों का करजा माफ करेंगे और युवाओं को रोजगार देने का काम करेंगे और जो वाइदा आपका पूरा नहीं हुआ तेलंगाना का निया सपने का वाइदा वो हम पूरा करके आपको दि मसकार जे हिंद जे तेलंगाना